हेलो बच्चों, तो आज हम पढ़ेंगे चाल तथा वेग के बारे में, ठीक है। तो चाल होता क्या है, पहले इसको फिजिकली समझते हैं। चाल क्या होता है। मान लो तुम कहीं रोड पे खड़े हो और सामने देखा कि एक साइकिल पे एक आदमी बढ़िया साइकिल चलाते हुए जा रहा है और एक आदमी वहां से कार से निकला किसी क्षण पर, और थोड़ी देर बाद कार वाला तो आपको यहां दिख रहा है और साइकिल वाला आपको यहीं पे दिख रहा है। इसका क्या मतलब है? कार वाला थोड़ी देर, थोड़े समय अंतराल के बाद, डेल्टा टी के बाद कार वाला तो यहां पहुंच गया और साइकिल वाला जो था वो यहां से यहां ही पहुंच पाया। ऐसा क्यों? क्योंकि साइकिल वाले की चाल कम है। ये चाल होता क्या है? चाल होता है कोई भी वस्तु कितना तेज भाग रहा है। देखते हो बहुत कोई चीजें बहुत रफ्तार में भाग रहा होता है, कार की रफ्तार बहुत ज्यादा होता है, साइकिल से चलोगे आराम से पैडल मारते हुए धीरे धीरे चल रहे हो। तो जो ऑब्जेक्ट जितना तेज भाग सकता है उसको च, उसका कहते हैं चाल ज्यादा है, और जो ऑब्जेक्ट धीरे धीरे चलता है उसको कहते हैं उसका चाल कम है। चाल का मतलब यहां पे देख के क्या समझ में आ रहा है कि उतने ही समय अंतराल पे इसने ज्यादा दूरी तय किया और इसने कम दूरी तय किया, तो तय किया गया दूरी बटा लिया गया समय चाल परिभाषित होता है। तो भौतिक रूप से चाल का मतलब क्या होता है? कितना तेज वस्तु चल रहा है। मान लो एक वस्तु है ए जो कि 10 मीटर चलता है प्रति एक सेकंड में, है ना, 10 मीटर चलता है, एक सेकंड लेता है, फिर 10 मीटर चलता है, एक सेकंड लेता है, फिर 10 मीटर चलता है। एक वस्तु बी है, यह भी 10 मीटर पर सेकंड चलता है प्रति एक सेकंड में। बताओ दोनों की किसमें किसकी चाल बराबर है, मतलब किसकी चाल ज्यादा है या किसकी चाल कम है या बराबर है? तो आपको देख के लगेगा दोनों की चाल बराबर है। कितना तेज चल रहा है? 10 मीटर चल रहा है प्रति एक सेकंड में, हर प्रति एक सेकंड में 10-10 मीटर चलेगा। बी कितना तेज चल रहा है? 10 मीटर प्रति सेकंड चल रहा है, लेकिन इसके जाने की दिशा आगे, इसकी जाने की दिशा पीछे है। तो चाल को दिशा से मतलब नहीं होता है, चाल को बस इस बात से मतलब होता है कि कोई भी वस्तु कितना तेज भाग रहा है। जो वस्तु जितना तेज भागता हुआ दिखाई देगा उसकी चाल उतनी ज्यादा है, जो वस्तु मरे मरे से चल रहा है उसकी चाल उतनी कम होगी। समझ में आया ये बात? तो चाल का मतलब क्या होता है? कितना तेज वस्तु भाग रहा है उसको कहते हैं चाल। और चाल में दिशा नहीं होता, इसलिए चाल एक अदिश भौतिक राशि है। कितना तेज वस्तु भागने के परिमाण, भाग कितना तेज भाग रहा है, भागने को ही चाल कहते हैं, ठीक है ना, कितना तेज भाग रहा है, और इसका कोई दिशा नहीं होता, इसलिए यह अदिश भौतिक राशि है। अब चाल दो समय के अनुसार दो तरीके से परिभाषित होती है, चाल टी समय में और चाल टी समय पर। टी समय पर मतलब किसी टी समय पर, उसी क्षण पर वस्तु कितना तेज चल रहा है। और टी समय में कहने का मतलब है कि कभी कितना चल रहा है मुझे मतलब नहीं, एक समय अंतराल में एक घंटे में ऑब्जेक्ट कितना चला है वो एवरेज बताओ मुझे। तो टी समय में जहां लिखा हो वहां से परिभाषित होती है औसत चाल, और किसी क्षण पर परिभाषित होता है टी समय पर ताक्षणिक चाल। औसत चाल क्या होता है? कुल दूरी किया गया, तय किया गया कुल दूरी, पथ की लंबाई, कुल पथ की लंबाई बटा लिया गया कुल समय। ये एक समय अंतराल में परिभाषित होता है। देखो ये एक समय अंतराल में परिभाषित होता है, इसका कोई दिशा नहीं है, ये इसलिए अदिश है। और ये हर प्रकार के गति के लिए वैध है, क्योंकि एक ऑब्जेक्ट किसी पॉइंट से चला, चला, एक घंटे बाद वो कितना दूरी तय करेगा बटा लिया गया एक घंटे का समय, ये उसका चाल बताएगा। वो एक घंटे के अंदर किसी क्षण पर उसकी चाल क्या थी, इसको औसत चाल से कोई मतलब नहीं होता है। औसत चाल का मोटा मोटी डेफिनेशन होता है कुल तय पथ की लंबाई, कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। और ये हर प्रकार के लिए गति के लिए वैध है। देखोगे एक समान गति होता है, असमान गति होता है, एक समान त्वरण के साथ गति होता है, आगे पढ़ोगे ये असमान त्वरण के साथ गति होता है। ये क्या फॉर्मूला कब वैलिड है? हमेशा वैलिड है, हर केस में वैलिड है। ताक्षणिक चाल क्या होता है? दूरी में परिवर्तन की दर, किसी क्षण पर वस्तु की चाल क्या है, इसको कहते हैं ताक्षणिक चाल। अब भी मैं किसने चाल से भाग रहा हूं, यह है मेरा ताक्षणिक चाल। दूरी में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं बेटा? ताक्षणिक चाल। और यहां पे आपने ग्राफ पढ़ा है, ग्राफ में d x by d t differentiation ही ढाल होता है, और ये क्या है? ताक्षणिक चाल। तो दूरी समय ग्राफ का ढाल क्या हो जाता है? ताक्षणिक चाल। दूरी समय ग्राफ का ढाल क्या हो जाता है? ताक्षणिक चाल। ताक्षणिक वेग के परिमाण को ही चाल कहते हैं। अब वेग क्या होता है, आइए पहले थोड़ा वेग समझते हैं। वेग का मतलब है वस्तु कितना तेज भाग रहा है, वो तो चाल भी है, लेकिन अगर आपको यह भी पता चल जाए कि कहां भाग रहा है, कहां मतलब भागने की दिशा, ये जो होता है ना वेग की दिशा, वो भागने की दिशा में होता है। भागना ही तो गति है। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि वेग के दिशा से क्या मतलब है सर, वेग का दिशा किधर होता है? मैं इधर भाग रहा हूं तो मेरे वेग की दिशा इधर है, मैं इस तरफ भागूंगा तो वेग की दिशा इधर होगी, मैं तुम्हारी तरफ आऊंगा तो वेग की दिशा तुम्हारी तरफ होगी। जिधर वस्तु भागता है ना, वेग की दिशा हमेशा उधर ही होती है। यहां पे समझिएगा प्लीज, कितना तेज वस्तु भाग रहा है, दस मीटर पर सेकंड से भाग रहा है, कहां भाग रहा है यह भी बताओ। दोनों चीजें मिलकर परिभाषित होती है वेग। चाल क्या होता है? कितना तेज। वेग क्या होता है? कितना तेज और कहां, ये दोनों मिलकर परिभाषित होता है। भागने की दिशा में होता है, मतलब इसमें दिशा भी होता है, इसलिए एक सदिश भौतिक राशि है। अब मुझे ढंग से सोच के बताना, गति के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन कौन देगा, वेग या चाल? तो चाल बताएगा कितना तेज भाग रहा है, वेग बताएगा कितना तेज भाग रहा है और कहां भाग रहा है, दोनों बताता है कौन? वेग। चाल क्या बताता है? कितना तेज, और वेग क्या बताता है? कितना तेज और कहां। समझ में आई ये बात? उस जिस तरीके से चाल को टी समय में और टी समय पर परिभाषित किया था, वेग को भी टी समय में और टी समय पर परिभाषित करते हैं। टी समय में मतलब औसत वेग। औसत वेग क्या होगा? औसत चाल होता है कुल दूरी बटा कुल विस्थापन। उसी तरीके से औसत वेग होता है, सॉरी औसत चाल होता है कुल दूरी बटा कुल विस्थापन। औसत चाल क्या होता है? कुल दूरी बटा कुल विस्थापन। औसत वेग क्या होगा? अरे कुल दूरी बटा कुल विस्थापन औसत चाल होता है। औसत वेग क्या होगा? औसत चाल क्या होता है? कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। औसत वेग क्या होता है? कुल विस्थापन बटा लिया गया कुल समय। कुल विस्थापन, किसी समय अंतराल में कुल विस्थापन कितना हुआ है वो बटा उस वो लिया गया समय अंतराल, औसत वेग होता है। और ये होता है कुल पथ की लंबाई, कुल पथ की लंबाई और कुल विस्थापन अलग अलग चीजें हैं, ये बिल्कुल अलग चीजें हैं। हो सकता है कि कुल पथ की लंबाई कुल विस्थापन के बराबर हो, कब? जब वस्तु एक ही दिशा में भागता जाए, बिना दिशा परिवर्तन के एक लाइन में चलता जाए, तो कुल दूरी और कुल पथ की लंबाई और कुल विस्थापन बराबर होता है, तो हो जाएगा औसत वेग और औसत चाल बराबर। लेकिन यह जरूरी नहीं है, वस्तु टू में भी चल सकता है, वृत्तीय पथ पे चल सकता है, वस्तु चलते चलते पीछे भी आ सकता है, कर्व पे भी चल सकता है। इन स्थितियों में कुल दूरी तथा कुल पथ की लंबाई जो होती है वो कुल विस्थापन से अलग होगा। तो औसत चाल और औसत वेग बिल्कुल अलग बातें हो गई, एक समान बात नहीं होता है। ठीक है, चलो टी समय में वेग समझ में आ गया। टी समय पर वेग क्या होता है? तात्क्षणिक वेग होता है टी समय पे वेग। स्थिति में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? वेग। अवकलन करेंगे किसका? dx by dt। औसत वेग निकालने के लिए, औसत चाल निकालने के लिए अवकलन करेंगे क्या? औसत वेग औसत चाल निकालने के लिए अवकलन करते हैं क्या? नहीं, औसत वेग और औसत चाल निकालने के लिए अवकलन नहीं करते हैं, क्योंकि ये किसी क्षण पे परिभाषित नहीं होता है, यह परिभाषित होता है किसी समय अंतराल में। ये कहां परिभाषित होता है? किसी समय अंतराल में। तो किसी समय अंतराल में वस्तु कितना दूरी तय किया डिवाइडेड बाय कुल समय, ये होगा औसत चाल। और किसी समय अंतराल में वस्तु ने कितनी विस्थापन तय किया, लिया गया कुल समय होता है औसत वेग। ठीक है, ये औसत चाल और औसत वेग समझ आया आपको। अब ताक्षणिक चाल क्या था? दूरी में परिवर्तन की दर, अवकलन हुआ था, इसलिए वो dx by dt से सॉल्व होगा, किसी क्षण पर अवकलन करने की जरूरत है। ताक्षणिक वेग क्या होता है? स्थिति में परिवर्तन की दर dx by dt अवकलन करने की जरूरत है। तो ताक्षणिक चाल और ताक्षणिक वेग अवकलन से निकलता है। दूरी का अवकलन करेंगे तो ताक्षणिक चाल होगा और स्थिति का अवकलन करेंगे तो ताक्षणिक वेग होगा। समझ में आया कि नहीं आया? स्थिति समय ग्राफ का ढाल क्या बताएगा? स्थिति समय ग्राफ का ढाल ताक्षणिक वेग बताएगा, औसत वेग नहीं बताएगा। स्थिति समय ग्राफ का किसी क्षण पे ढाल क्या बताएगा? ताक्षणिक वेग बताएगा। ठीक है, अब मेरी बात समझो, ताक्षणिक वेग किसी क्षण पे वस्तु कितना तेज चल रहा है और कहां चल रहा है, यह है ताक्षणिक वेग। यहां पे समझना, किसी क्षण पर वस्तु कहां चल रहा है, कि सॉरी कितना तेज चल रहा है, कितना तेज चल रहा है और कहां चल रहा है, यह है आपका ताक्षणिक वेग। कितना तेज क्या होता है? चाल। तो वेग का परिमाण की बात करें, दिशा हटा गए और वेग के परिमाण की बात करें तो वेग का परिमाण क्या होता है? कितना तेज, और कितना तेज क्या होता है? चाल। तो किसी क्षण पर वेग के परिमाण को ही ताक्षणिक चाल कहते हैं। किसी क्षण पर ताक्षणिक वेग के परिमाण को ही ताक्षणिक चाल कहते हैं। समझना, एनसीईआरटी में सवाल नंबर तेरह, चौदह, पंद्रह इसी से रिलेटेड है, तीन चार सवाल लगातार। क्या क्या सवाल है मेरी बात सुनना। क्या किसी क्षण पर दूरी और विस्थापन एक ही चीज होता है? हाँ, किसी क्षण पर दिशा तुरंत से थोड़ी ना बदल जाएगी यार, एकदम छोटे समय अंतराल में, इनफाइनाइटली स्मॉल टाइम में मैं ऐसे भागूंगा तो इतना ही तय करूंगा, यहां से घूम के ऐसे ऐसे थोड़ी ना आ जाऊंगा। तो किसी छोटे से समय अंतराल में तय किया गया दूरी और तय किया गया विस्थापन बराबर होता है। इसलिए किसी क्षण पर औसत वेग का परिमाण, सॉरी, ताक्षणिक वेग का परिमाण ताक्षणिक चाल का बराबर होता है। मतलब चाल को ही क्या कहते हैं अपन? वेग कहते हैं। वेग को ही क्या कहते हैं? वेग के परिमाण को क्या कहते हैं? चाल कहते हैं। एक ही बात है। अगर वेग में से दिशा हटा दूं, कौन से वेग में से? किसी क्षण पर, क्योंकि किसी क्षण पर तय किया गया विस्थापन और तय किया गया दूरी बराबर होता है, तो किसी क्षण पर वेग और चाल का मान बराबर होगा, परिमाण का मान बराबर होगा। लेकिन किसी समय अंतराल में परिभाषित होता है औसत चाल और औसत वेग। क्या औसत वेग के परिमाण को औसत चाल कह सकते हैं? नहीं, क्योंकि किसी समय अंतराल में तय किया गया कुल दूरी, तय किया गया कुल विस्थापन बराबर हो, यह जरूरी नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? छोटी सी बात है ये। आगे सुनो, इतना तक तो समझ में आ गया। अब आगे बात करते हैं, ये औसत चाल और ताक्षणिक चाल में भौतिक रूप से और क्या फर्क है। तो और एक बात करें अपन, बाइक का जो ऑडोमीटर होता है, बाइक का, बाइक का ऑडोमीटर वो क्या बताता है? बाइक जो चलाते हो ना, उसका ऑडोमीटर क्या बताता है? ताक्षणिक चाल की औसत चाल? उसका जो ऑडोमीटर होता है, कांटा लगा होता है, वो किसी क्षण पे चाल बताता है। मतलब वो क्या बताता है? ताक्षणिक चाल। क्लियर है बेटा? वो ताक्षणिक चाल बताता है। अच्छा, मान लो कि तुम अपने गांव से बस में बैठे, ये एग्जाम्पल है, रफ है, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, मिटा दूंगा मैं बाद में। बस में बैठे कोटा के लिए, कोटा की डिस्टेंस है 200 किलोमीटर। तुम जैसे बस में बैठे, पहली बार कोटा आ रहे थे, तो तुमने बस वाले से पूछा कि भैया कितनी देर में कोटा पहुंचा दोगे? बस वाले ने बोला कि देखो बेटा 200 किलोमीटर है कोटा, मैं आपको 4 घंटे में कोटा टिका दूंगा, टिका दूंगा मतलब पहुंचा दूंगा। तुमने बोला ठीक है। अब तुम ठहरे PHYSICS के विद्यार्थी, तुमने क्या किया कि उसका देखा कुल दूरी कितना तय किया 200, और समय कितना लगा रहा था 4 घंटे, मतलब तुमने निकाल लिया 50, 200 बटा चार क्या होगा 50 किलोमीटर पर आवर। मतलब तुम्हारे हिसाब से बस का चाल कितना होना चाहिए 50 किलोमीटर पर आवर। अब जब बस वाला तुम्हारे गांव से निकला तो उसकी स्पीड थी 20 किलोमीटर प्रति आवर, फिर आगे गया वो बस रुक गया, फिर उसकी स्पीड थी 10 किलोमीटर प्रति आवर, फिर आगे गया 30 किलोमीटर प्रति आवर, फिर आगे गया 20 किलोमीटर प्रति आवर, फिर 25 किलोमीटर प्रति आवर, 10 किलोमीटर प्रति आवर, एक घंटे तक लगातार ऐसी बस चलाता रहा। अब तुम क्या करोगे, क्योंकि उसके चाल तो 50 किलोमीटर प्रति आवर होना चाहिए था, और ऐसे 2-4-10 मिनट की बात तो है नहीं, एक डेढ़ घंटे तक लगातार वो बस इसी रफ्तार से चलाता रहा। तुम्हें आएगा गुस्सा, नहीं आएगा क्या? क्योंकि उसने बोला है 4 घंटे पहुंचा दे, देगा, और 4 घंटे बाद मान लो कोटा में तुम्हारी क्लास है 5 घंटे बाद, तो तुम्हें पता है यार मुझे क्लास में पहुंचना है, PHYSICS की क्लास है, पढ़ना जरूरी है, और PHYSICS का उपयोग कर रहे हैं अपन, तो PHYSICS की क्लास तो करना बहुत जरूरी है। और भैया तुम गए ड्राइवर के पास और बोला कि ये तो गलत बात है, आपने बोला था कि मैं 4 घंटे में पहुंचा दूंगा, यानी आपकी चाल होनी चाहिए 50 किलोमीटर प्रति आवर, लेकिन आप बस को चला रहे हो 10 और 20 किलोमीटर प्रति आवर। तो बताओ, ये जाकर ड्राइवर से बात करोगे, तुम करना भी चाहिए, क्या करोगे?
अगर करोगे तो ड्राइवर वाला बोलेगा, ड्राइव बस का ड्राइवर बोलेगा उतर जाओ बस से भैया, पैदल निकल लो। क्योंकि अगर आप जाके ड्राइवर से सवाल पूछते हो, इसमें आपकी गलती है, ड्राइवर की गलती नहीं है। कैसे नहीं है गलती सर? ड्राइवर ने बताया था 200 किलोमीटर 4 घंटे में पहुंचाएगा, मतलब स्पीड 50 होनी चाहिए। ड्राइवर ने यह कहां बताया था कि उसकी स्पीड 50 होनी चाहिए? ड्राइवर ने बताया था कि 4 घंटे में मैं पहुंचा दूंगा, मतलब कुल दूरी तुम्हारी है 200 किलोमीटर और मैं 4 घंटे में पहुंचा दूंगा। वो इस ये वो बताया था औसत चाल, वो किसी क्षण पे चाल नहीं बताया था। क्षण पे किसी चीज की चाल तो कितनी भी हो सकती है यार। उसने बताया था कि मैं आपको 4 घंटे में पहुंचा दूंगा, मतलब मेरी औसत चाल 50 होगी, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अभी तुम्हारे गांव का रास्ता ही गड्ढे में है, गड्ढे में तो रास्ता बना है, 10 से 20 से चला रहा है, वही बहुत खास बात है। जैसे ही कोटा के हाईवे पे आएगा, झालावाड़ रोड पे आएगा और 200 किलोमीटर प्रति आवर से गाड़ी चलाएगा। अब हो सकता है लगातार 10 से 20 से 25 से 30 से गाड़ी चला रहा है और जैसे ही वे हाईवे में आया 150 और 200 किलोमीटर प्रति आवर से गाड़ी चला रहा है, 100 किलोमीटर प्रति आवर, 150, 200 किलोमीटर प्रति आवर से उड़ा रहा है गाड़ी को और तुम्हें 4 घंटे में पहुंचा दिया। तो क्या बताने की कोशिश करा था? औसत चाल। फिर सर औसत चाल का क्या मतलब है? जब वो पूरे जर्नी में 10 से 20 से 25 से 30 से चल रहा है, 150 से चल रहा है, 200 चल से चल रहा है, हो सकता है कि वो 50 से कभी चला ही नहीं और उसकी पच-, औसत चाल 50 है। हाँ, तो औसत चाल असल में चाल होता ही नहीं है। तो फिर औसत चाल बोलते क्यों है? क्योंकि वो रफ आइडिया देता है कि कुल दूरी को तय करने में कितना समय लिया है वस्तु, ये बताता है बस। औसत चाल असल में उस वस्तु की चाल नहीं होती, चाल तात्क्षणिक चाल ही होता है। समझ में आया कि नहीं आया? जैसे तुम्हें ये कम समझ में आ रहा है तो क्रिकेट का एग्जाम्पल ले लो। मान लो कि पहले ओवर में 5 रन बना, सॉरी पहले ओवर में 6 रन बना, दूसरे ओवर में 7 रन बना और तीसरे ओवर में 3 रन बना, तो बताओ टोटल कितने रन बना? तो 7 3, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 2 ही रन बना, 2 रन बना, तो टोटल कितने रन बना? तो 7 2 9 6 15 रन बना। कितने ओवर में 15 रन बना? 3 ओवर में। तो रन रेट क्या होगा? 5 ओवर प्रति, 5 रन प्रति ओवर। क्या 5 रन किसी ओवर में बना था? नहीं, लेकिन एवरेज कितना है? 5। तो एवरेज दर्शाता क्या है? एवरेज ये दर्शाता है कि हर इंडिविजुअल ओवर में रन बनाने की गति अलग-अलग है। पहले ओवर में 6 रन बना, दूसरे ओवर में 7 रन बना, तीसरे ओवर में 2 रन बना, लेकिन औसत 5 है। तो औसत 5 होने का मतलब 5 रन प्रति ओवर बनेगा ये जरूरी नहीं है, लेकिन वो कुल 3 ओवर में 15 रन बना है, मतलब वो एक एवरेज डाटा देता है। रन बनाने की एक्चुअल गति नहीं बताता वो, रन बनाने की ताक्षणिक गति तो उसका पहले 6 था, फिर 7 था, फिर 2 था। तो बताइए औसत चाल का मतलब क्या होता है? औसत चाल एक रफ आइडिया देता है कि इतना दूरी तय करने में वस्तु इतना समय लेगा, और जो औसत चाल होता है उससे वस्तु चले ये जरूरी नहीं है। हो सकता है पूरे जर्नी में कभी औसत चाल से 50 से चला ही नहीं, लेकिन पूरे जर्नी का औसत चाल उसका 50 होगा। समझ में आया ना? तो मेन चाल कौन सा होता है? ताक्षणिक चाल, जिससे वस्तु किसी क्षण पे भाग रहा होता है। औसत चाल <clears throat> तब एक्चुअल में चाल नहीं होता। अच्छा, मैं एक और एग्जांपल बढ़िया देता हूं। जैसे तुमने पैसेंजर ट्रेन में चढ़े होगे, पैसेंजर जो धीरे धीरे चलती है, कोविड कोरोना वायरस के समय में वो बंद है वैसे, पैसेंजर ट्रेन में चलते होगे और तुमने सुना होगा राजधानी एक्सप्रेस, तो क्या राजधानी एक्सप्रेस तेज रफ्तार में चलता है क्या और पैसेंजर धीरे धीरे चलता है? नहीं। अगर आपको यह लगता है तो आप गलत जानते हो। सही जवाब सुनो। पैसेंजर क्या होता है कि किसी स्टेशन से चला, फिर दूसरे स्टेशन पे उसको रुकना है, तो फिर स्लो डाउन के रुकेगा, फिर वहां पे रुका रहेगा पांच दस मिनट, फिर चलेगा, फिर तीसरे स्टेशन पे रुकेगा, फिर चौथे स्टेशन पे रुकेगा। और राजधानी क्या है कि यहां से रुकेगा और उसी रफ्तार से यहां पहुंच जाएगा, तो उसको रुकना नहीं पड़ रहा। तो चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। तो कुल दूरी तो उतना ही तय किया, कुल लिया गया समय कम हो जाएगा क्योंकि बीच में उसको मंदन त्वरण मंदन त्वरण नहीं करना पड़ रहा, रुकना नहीं पड़ रहा है, रेस्ट नहीं करना, रेस्ट में नहीं आ रहा, लगातार चलते जा रहा है। तो पैसेंजर की भी चलने की रफ्तार उतनी ही है, लेकिन पैसेंजर रफ्तार पकड़ता है तो उसको फिर से अगले स्टेशन पर रुकने के लिए ब्रेक लगाना पड़ता है, फिर दस मिनट रुकता है, फिर चलता है, फिर रफ्तार पकड़ता है, फिर अगले स्टेशन पर रुकने की बारी आ जाती है। तो पैसेंजर ट्रेन के चलाने की इंजन की क्षमता और राजधानी ट्रेन के इंजन की क्षमता बराबर होती है, लेकिन फिर भी राजधानी ट्रेन कम समय क्यों लेता है? क्योंकि राजधानी ट्रेन जो है वो बीच में रुकता नहीं है, इसलिए लिया गया समय उसका कम हो जाता है, और लिया गया समय कम हो जाता है तो उसका औसत चाल क्या हो जाता है? ज्यादा। क्या और धीरे धीरे औसत चाल का मतलब समझ आया? तो बताओ, <clears throat> कहीं सिर्फ चाल लिखा हो या बेग लिखा हो तो क्या समझोगे, औसत या ताक्षणिक? सिर्फ चाल लिखा हो, जैसे मान लो कि सिर्फ चाल या बेग लिखा हो, तो औसत वेग औसत चाल समझोगे कि ताक्षणिक वेग और ताक्षणिक चाल समझोगे? तो 90% बच्चे यहां पे जवाब देते हैं कि औसत, लेकिन उनका जवाब गलत है, ताक्षणिक समझोगे। अरे भाई औसत तो कुछ होता ही नहीं असल में, होता क्या है? ताक्षणिक। तो क्या समझोगे? ताक्षणिक चाल, ताक्षणिक चाल और वेग। सिर्फ चाल और वेग लिखा हो, ये इंपॉर्टेंट है, सिर्फ चाल और वेग लिखा हो तो ताक्षणिक चाल तथा वेग समझेंगे, समझेंगे, ताक्षणिक चाल तथा वेग समझेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अभी लिख लो इसको, सब कुछ छोड़ के इसको लिखो, सब कुछ छोड़ के इसको लिखो। यदि सिर्फ चाल या वेग कहीं लिखा हो या पूछा गया हो तो उसे ताक्षणिक चाल तथा ताक्षणिक वेग समझेंगे। अभी लिखो तुरंत, ठीक है बेटा, लिख लो, इसको मिटा देता हूं, ठीक है ना, क्योंकि बहुत सारी चीजें। आप बताओ, क्या ताक्षणिक वेग के परिमाण को ही ताक्षणिक चाल कहते हैं? हाँ, ताक्षणिक वेग के परिमाण को ही हम क्या कहते हैं? ताक्षणिक चाल कहते हैं। लेकिन औसत वेग के परिमाण को क्या औसत वेग औसत चाल कह सकते हैं? नहीं, औसत वेग के परिमाण को औसत चाल कह भी सकते हैं जब वस्तु एक दिशा में चल रहा हो बिना दिशा परिवर्तन के, ठीक है। अब आगे देखो, ये वाला फॉर्मूला से इंट्रोडक्शन मैंने आपका अभी नहीं कराया है, चलिए फॉर्मूला देखते हैं। औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा कुल समय, और औसत चाल का फॉर्मूला ये भी होता है, देखो कुल दूरी, कुल लिया गया समय को तो dt लिख सकते हो, v इंटू डी टी असल में कुल दूरी है। कैसे, यहां देखो बेटा, ये क्या है, Dx बटा dt होता है ताक्षणिक चाल। ताक्षणिक किसी क्षण पे चाल इंटू dt का समाकलन कर दोगे तो ये देखो dt को उठा के यहाँ लिखो तो v into D T बराबर क्या बचेगा, dx, और इसका इंटीग्रेशन कर दोगे तो ये पूरा इंटीग्रेशन हो जाएगा v into D T का, और बराबर में किसके आ रहा है, dx। dx क्या है, दूरी में परिवर्तन की दर, तो कुल दूरी आ जाएगा ये, तो कुल दूरी की जगह पे ये रख दोगे v into D T, तो औसत चाल का परिभाषा हो जाएगा v into D T का integration divided by integration of D T। इस तरीके से भी औसत चाल निकाला जा सकता है। असल में देखो कुल समय तो dt का इंटीग्रेशन आ जाएगा, कुल दूरी को निकालने का तरीका होता है किसी क्षण पे चाल इंटू डी टी, तो औसत चाल किसी क्षण पे चाल के संबंध में इसका फॉर्मूला हो गया। औसत चाल का फॉर्मूला किसी क्षण पे चाल के संबंध में उसका फॉर्मूला हो गया, ठीक है। उसी तरह, तरह से औसत वेग, ये बेला बेटा यहाँ ध्यान रखना, वेग इंटू डी टी है तो यहाँ से क्या निकलेगा, विस्थापन निकलेगा, और ये v into D T है तो यहाँ से क्या निकलेगा, दूरी निकलेगा। दूरी बटा कुल समय औसत चाल होगा और विस्थापन बटा कुल समय औसत वेग होगा। औसत वेग के परिमाण को औसत चाल हमेशा नहीं होता, औसत वेग का परिमाण हमेशा औसत चाल नहीं होता, लेकिन ताक्षणिक वेग का परिमाण हमेशा ही ताक्षणिक चाल होता है। ताक्षणिक चाल किसी क्षण पे परिभाषित होता है, ठीक है। तो अब वो समय आ गया है कि सारी चीजें मैंने आपको समझा दिया है, अब स्क्रीन पॉज करके अच्छे से इसको लिख लो, ठीक है भाई। आओ आगे, आगे देखते हैं। यहां पे कुछ पॉइंट, क्या औसत वेग का मॉड बराबर औसत चाल होगा? औसत वेग का मॉड बराबर औसत चाल होगा। क्या सिर्फ वेग लिखा हो तो ताक्षणिक समझेंगे, क्या वेग का परिमाण चाल होगा? अब इस पे चर्चा है, एनसीईआरटी में भी पूछा है ये सवाल, बताओ अच्छे से सोच के बताओ, अभी अभी मैंने समझाया है। तो बिल्कुल ये हमेशा सही है, हमेशा सही है, लेकिन ये हमेशा सही नहीं है, ये हमेशा सही नहीं है। ये तभी सही है जब दिशा परिवर्तित ना हो, दिशा परिवर्तित ना हो। अगर दिशा परिवर्तित नहीं हो रहा है तो औसत वेग का परिमाण ही क्या होगा, औसत चाल, याद रखना आपको, ठीक है। अब आइए और कंसेप्ट समझते हैं अच्छे से। देखो बेटा, और देखो चाल और वेग ऐसे भी पढ़ाया जा सकता है, आपने कहीं भी पढ़ा होगा ना या कहीं भी पढ़ोगे ना तो ऐसे पढ़ाते हैं, औसत वेग कुल दूरी बटा कुल विस्थापन बटा कुल समय और औसत चाल कुल दूरी बटा कुल समय, बस हो गया खत्म। लेकिन इतने से नहीं होगा, आपको पूरे अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा, तभी जाके अच्छे सवाल आप सॉल्व कर पाओगे। चलो आइए बात करते हैं यहाँ पे, यदि एक वस्तु नियत वेग से गति कर रहा है तो उसका चाल कैसा होगा। एक वस्तु का वेग नियत है, एक वस्तु का वेग कैसा है, नियत, तो उसका चाल कैसा होगा उसके बारे में बात करिए। वेग नियत, तो ये कौन से वेग की बात कर रहा है, औसत वेग या ताक्षणिक वेग? तो मैंने यही बताया था, जब मेंशन ना हो कि ताक्षणिक है कि औसत है तो आप आपको इसको क्या समझोगे, ताक्षणिक वेग समझोगे, ठीक है ना। तो किसी वस्तु का ताक्षणिक, अ, वेग नियत है, ऐसे समझो किसी वस्तु का वेग नियत है मतलब ताक्षणिक वेग नियत है, गत-, नियत वेग से गति कर रहा है तो उसका चाल कैसा होगा। अब बताओ वेग का मतलब क्या होता है? वेग का मतलब होता है कितना तेज और कहां।
और अगर वेग नियत है, नियत वेग से चल रहा है, मतलब उसका कितना तेज और कहां दोनों नियत होगा। बहुत आसान सी भाषा में मैंने लिख दिया है। अच्छे सुनो, किसी वस्तु का वेग नियत है, इसका मतलब है वो कितना तेज चल रहा है और कहां चल रहा है दोनों नियत होगा। ठीक है भाई, एक समान दोनों नियत होगा। ठीक है, अगर दोनों नियत होगा तो कितना तेज क्या हो गया, नियत हो गया। तो जवाब क्या होगा, उसका चाल कैसा होगा, उसका चाल नियत ही होगा। चाल कैसा होगा, नियत ही होगा। आंसर आ गया आपका, उसका चाल कैसा होगा, नियत ही होगा। अब दो चार पॉइंट इस बारे में और डिस्कस कर लेते हैं। नियत वेग का मतलब क्या होता है? नियत वेग का मतलब होता है एक समान दूरी तय करेगा नियत समय अंतराल में। एक समान दूरी तय करेगा नियत समय अंतराल में एक नियत दिशा में। मतलब वस्तु प्रति एक सेकंड में एक मीटर चल रहा है, फिर एक सेकंड में एक मीटर चल रहा है, या पांच मीटर चल रहा है, प्रति एक सेकंड में पांच मीटर चल रहा है, प्रति एक सेकंड में पांच मीटर चल रहा है, प्रति एक सेकंड में पांच मीटर चल रहा है और फिक्स दिशा में चल रहा है, नियत दिशा में चल रहा है, तो उसकी वेग क्या हो जाएगी, उसकी वेग नियत हो जाएगी। ठीक है बेटा, उसकी वेग नियत हो जाएगी। एक समान गति का मतलब ही होता है, एक समान वेग का मतलब ही होता है एक समान गति। मतलब नियत वेग का मतलब एक समान वेग। नियत और एक समान एक ही शब्द है, एक मतलब सिनोनिम्स है एक दूसरे का, एक ही जैसा मतलब है। जैसे कहीं लिखा हुआ ना नियत वेग, मतलब इसका मतलब होता है एक समान वेग। एक समान वेग का परिभाषा क्या है? एक समान वेग का परिभाषा है कि कोई वस्तु इक्वल नियत समय अंतराल में नियत दूरी तय करता है एक नियत दिशा में, तो उसको एक समान वेग कहते हैं। और एक समान वेग का ही मतलब होता है कि उसका गति एक समान है। एक समान वेग का ही मतलब होता है कि उसका गति एक समान है। और अगर वो एक समान गति से चल रहा है, मतलब हर क्षण पर उसकी चाल पाँच है, पाँच है, पाँच है, पाँच है, तो उसका औसत वेग और ताक्षणिक वेग समान होगा। कैसे? मान लो कि जो ताक्षणिक वेग या चाल है वो नियत है। देखो ये ताक्षणिक वेग नियत है, अगर ये ताक्षणिक वेग नियत है तो इंटीग्रेशन से बाहर चला जाता है नियत चीज, dt से dt cut जाएगा, तो औसत चाल बराबर क्या जाएगा, ताक्षणिक चाल। तो अगर कोई वस्तु नियत वेग से एक समान वेग से चल रहा है तो उसका औसत वेग और ताक्षणिक वेग बराबर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, ढंग से सुनना। ये पूछते हैं सरसन रीजन में या ऑब्जेक्टिव सवाल में भी पूछ लेते हैं कि दो स्टेटमेंट में से कौन सा सही है या कौन सा गलत है। बताओ, एक समान चाल से कोई वस्तु चल रहा है, अगर कोई वस्तु एक समान चाल से चल रहा है तो एक समान गति होगा क्या? नहीं। एक समान चाल का मतलब है कितना तेज चल रहा है वो सिर्फ नियत है, तो गति एक समान नहीं होगा। एक समान गति होने के लिए, एक समान गति होने के लिए एक समान वेग चाहिए। और एक समान वेग कब होता है? जब वस्तु नियत चाल से एक नियत दिशा में चल रहा हो, ठीक है। और अगर वस्तु का ताक्षणिक वेग नियत हो तो औसत वेग और ताक्षणिक वेग का मान बराबर होता है। अच्छा, एक समान गति, एक समान वेग या नियत वेग या एक समान गति कहां संभव है? तो एक रेखीय गति वन डी बिना दिशा परिवर्तन के, मतलब वन डायमेंशनल मोशन, लीनियर रेखीय गति। रेखीय गति में ही संभव है कि वस्तु एक समान गति से, एक समान वेग से चल रहा होगा, एक समान गति से चल रहा होगा। एक समान गति, एक समान गति तभी होगा जब एक समान वेग होगा, और एक समान वेग तभी होगा जब वस्तु नियत चाल से एक ही दिशा में चल रहा हो। और नियत चाल से एक ही दिशा में चल रहा हो मतलब रेखीय गति हो गया, वन डी गति हो गया। टू डी गति में कभी एक समान गति संभव नहीं है। प्रोजेक्टाइल मोशन जैसे ऐसे ऐसे पाथ वस्तु कोई चलता है ना, ऐसा वस्तु चलता है, या वृत्तीय गति पे कोई वस्तु चलता है, वो एक समान गति हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि दिशा बदल रहा है तो वेग बदल जाएगा, और वेग बदल जाएगा, वेग असमान हो जाएगा तो गति असमान हो जाएगा, और असमान गति मतलब एक समान गति नहीं है। तो एक समान गति सिर्फ एक रेखीय पथ पे ही संभव है, एक वन डी में संभव है बिना दिशा परिवर्तन के। तो कितनी बातें आपको समझ में आ गई। मान लो एक समान वेग है, एक समान वेग का मतलब होता है एक समान चाल, मतलब कितना तेज चल रहा है और किस दिशा में चल रहा है दोनों फिक्स होगा। एक समान वेग का मतलब होता है नियत वेग, नियत वेग का मतलब होता है कितना तेज और किस दिशा में चल रहा है दोनों फिक्स होगा। मतलब एक समान वेग है तो चाल भी एक समान होगा, एक समान वेग है तो चाल भी एक समान होगा। एक समान वेग का ही मतलब होता है एक समान गति। एक मतलब कभी यूनिफॉर्म मोशन लिखा हो, एक समान गति लिखा हो, मतलब एक समान वेग है उसका। एक समान वेग मतलब नियत चाल से, नियत रफ्तार से एक फिक्स दिशा में जा रहा है। अगर वो यू टर्न ले लिया तो एक समान वेग नहीं होगा, एक समान गति नहीं होगा। एक समान वेग तभी होगा जब एक समान गति होगा। एक समान वेग तभी संभव है जब एक समान गति होगा। यह एक समान गति, एक समान गति, समरूप गति, समरूप गति, एक समान गति तभी संभव है जब वेग नियत हो। बहुत छोटी बात है, तुम्हें लग रहा हो एक चीज दस बार बता रहे हो सर, अरे भाई दस बार गलती करेगा तू बाद में जाके, इसीलिए अभी मैं दस बार बता रहा हूं, भूलना नहीं इसको। एक समान गति का मतलब होता है एक समान वेग, और कोई भी वस्तु अगर एक समान वेग से चल रहा होगा तो औसत वेग और तात्क्षणिक वेग उसका बराबर होता है, औसत वेग और तात्क्षणिक वेग उसका बराबर होता है। और एक समान वेग सिर्फ और सिर्फ एक वन डी गति में ही, एक, एक डी पथ पे ही संभव है। समझ में आया कि नहीं आया? आगे देखो, यदि वेग परिवर्तित है, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक वस्तु नियत वेग से गति कर रहा है, राइट। चलो दूसरा देखो, यदि एक वस्तु नियत चाल से गति कर रहा है, नियत चाल से मतलब इसका कितना तेज, यहां पे लिखा नियत चाल से गति कर रहा है, चाल नियत है मतलब कितना तेज नियत है, लेकिन दिशा के बारे में कुछ नहीं बताया गया। मैं अगर तुम्हें बताता हूं किसी वस्तु का चाल परिवर्तित है या चाल नियत है, मतलब दिशा तुम्हें मैं बता ही नहीं रहा, दिशा के बारे में तुम्हें ज्ञान पता ही नहीं है, तो मतलब इनकम्प्लीट पता है तुम्हें। तो बताओ गति कैसा होगा या वेग कैसा होगा? तो देखो चाल नियत का मतलब कितना तेज है वो नियत है, इसका मतलब है कि दिशा के बारे में हमें पता नहीं है। तो जो उसका वेग होगा, वेग होता है कितना तेज और कहां। वेग क्या होता है? कितना तेज, कितना तेज भाग रहा और कहां भाग रही होता है वेग। अगर मुझे पता ही नहीं दिशा के बारे में तो वेग के बारे में मैं कह नहीं सकता। तो वेग नियत हो सकता है या नहीं भी, नियत हो सकता है, हो सकता है, नियत हो सकता है, हो सकता है चाल दिशा नियत हो, हो सकता है, मैं थोड़ी ना करूँ होगा, ये कह रहा है चाल नियत है, नियत चाल से वस्तु गति कर रहा है, एक समान चाल से वस्तु गति कर रहा है, मतलब वस्तु कितना तेज चल रहा है मुझे पता है, लेकिन कहां चल रहा है मुझे पता नहीं है, तो कहां चल रहा है मुझे पता ही नहीं है, तो कैसे भी चल सकता है। तो उसका वेग जो कितना तेज और कहां पर निर्भर करता है, उसका वेग हो सकता है, हो सकता, नियत हो सकता है या नहीं भी, नियत हो सकता है या नहीं भी। अरे बहुत आसान सी बात है यार, वेग का मतलब होता है कितना तेज और कहां। चाल नियत है मतलब कितना तेज भाग रहे हो वो नियत है, लेकिन दिशा में पता नहीं है। तो वेग के बारे में क्या कहेंगे, कितना तेज <clears throat> कहां, कितना तेज हमें पता है लेकिन कहां हमें पता नहीं है, इसलिए गति एक समान हो सकता है, इसलिए वेग एक समान हो सकता है नहीं भी, गति, गति भी एक समान हो सकता है या नहीं भी, एक समान हो सकता है या नहीं भी। औसत चाल, औसत चाल बराबर तात्क्षणिक चाल होगा, क्यों? क्योंकि चाल औसत चाल और तात्क्षणिक चाल, तात्क्षणिक चाल अगर नियत है तो पाँच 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 मीटर प्रति सेकंड से चल रहा है तो तात्क्षणिक चाल और औसत चाल नियत होगा। वेग नियत हो सकता है या नहीं भी। ठीक है बेटा, ढंग से समझिए प्लीज। देखो यदि चाल के बारे में बताया गया है मतलब दिशा में पता नहीं है, तो दिशा कैसा भी हो सकता है, तो वेग कैसा भी हो सकता है। लेकिन अगर वेग मुझे पता है कितना तेज और कहाँ, दोनों नियत है, मतलब चाल तो नियत ही होगा। तो <clears throat> इसको पॉज करो और अच्छे से लिख लेना। नेक्स्ट देखो, यदि वेग परिवर्तित है तो चाल कैसा होगा? बहुत बढ़िया, क्या है? वेग परिवर्तित है। वेग में क्या होता है? कितना तेज और कहां। वेग दो चीजों पर निर्भर करता है, कितना तेज और कहां। और क्या कह रहा है? वेग परिवर्तित है, मतलब वेग बदल रहा है। वेग किसके वजह से बदल रहा है? वेग क्यों बदल रहा है? वेग कैसे बदल सकता है? वेग दो तरीके से बदल सकता है, कितना तेज बदल के और कहां को बदल के। तो यहां पे वेग कैसे बदल रहा है वो पता नहीं है। हो सकता है सिर्फ कहां बदल के वेग बदल रहा हो, कहां बदल जाएगा तो भी वेग बदल सकता है। तो वेग कैसे बदल रहा है ये पता नहीं है, कैसे बदल रहा है यह पता नहीं, या लिख सकते हो वेग के बदलने का कारण पता नहीं, वेग के बदलने का कारण पता नहीं। वेग दो तरीके से बदला जा सकता है। मान लो एक वस्तु सीधा ही चल रहा है, लेकिन पहले तीन से चल रहा है, फिर चार मीटर पर सेकंड चल रहा है, फिर पांच मीटर पर सेकंड चल रहा है, दिशा नहीं बदला लेकिन रफ्तार बदल रहा है। लेकिन कोई वस्तु लगातार एक वृत्तीय पथ पे पांच मीटर पर सेकंड चल रहा है तो उसकी चाल नियत है, उसकी चाल नियत है, लेकिन वेग परिवर्तित है। तो वेग परिवर्तित करने के दो तरीके हैं। तो अब बताओ कैसे परिवर्तित हो रहा हो तो हमें पता नहीं। तो चाल के बारे में क्या कहेंगे? चाल नियत हो सकता है या नहीं भी, नियत हो सकता है, सकता है या नहीं भी। तो आइए फिर से बात करते हैं। वेग परिवर्तित है तो वेग कैसे परिवर्तित है, कितना तेज और कहां, किन किस तरीके से परिवर्तित हो रहा है, कारण क्या है वेग के परिवर्तन का हमें पता नहीं। कितना तेज परिवर्तित करके वेग परिवर्तित हो सकता है, कहां परिवर्तित करके भी वेग परिवर्तित हो सकता है। तो अगर वेग परिवर्तित है तो कितना तेज परिवर्तित होगा ये जरूरी नहीं है, सिर्फ ये परिवर्तित होकर भी तो वेग परिवर्तित हो सकता है। तो इसलिए कितना चाल जो है, कितना तेज चल रहा है वो नियत हो भी सकता है या नहीं भी। बहुत अच्छा कंसेप्ट सीख रहे हो बेटा, अपन भाग नहीं रहे हैं, अपन रुक रहे हैं और चीजों को समझ रहे हैं। देखिए PHYSICS पढ़ने का मतलब ये होता है, यदि चाल परिवर्तित है मतलब कितना तेज है वो परिवर्तित हमें पता है, कितना तेज परिवर्तित है, कितना तेज परिवर्तित हो रहा है। चाल मतलब क्या होता है, कितना तेज परिवर्तित हो रहा है, हो रहा है। तो वेग के बारे में आपका क्या ख्याल है, वेग क्या होता है, कितना तेज और कहां। तो हमें बताया गया है कि कितना तेज तो परिवर्तित हो ही रहा है, मतलब वस्तु पहले तीन से चल रहा है, फिर चार से चल रहा है, फिर पांच से चल रहा है, तो ये तो परिवर्तित हो ही रहा है, तो वेग परिवर्तित होगा ही, तो वेग परिवर्तित होगा ही, ठीक है ना। तो आंसर क्या होगा, वेग परिवर्तित होगा ही। तो इसको ढंग से लिखना है, पॉज कर लो अभी, लिख लो पूरा अच्छे से, पॉज करो और सब पूरा अच्छे से लिखो। यदि वेग परिवर्तित है तो चाल कैसा होगा, वेग परिवर्तित है, वेग क्या होता है, कितना तेज और कहां, वेग कैसे बदल रहा है यह पता नहीं है, कितना तेज से भी वेग बदल सकता है और कहां से भी वेग बदल सकता है, इसीलिए चाल परिवर्तित हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर चाल परिवर्तित है तो वेग बराबर क्या होता है, कितना तेज और कहां। अगर चाल परिवर्तित है मतलब वेग में जो कितना तेज है वो तो परिवर्तित हो ही रहा है, और वो परिवर्तित हो जाएगा तो वेग परिवर्तित हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट सवाल देखिए, यदि औसत चाल शून्य है तो औसत वेग कैसा होगा। औसत चाल शून्य है, औसत चाल क्या होता है, कुल दूरी। अगर औसत चाल शून्य है मतलब कुल दूरी शून्य हो गया। अगर कुल दूरी शून्य है ना, पथ मतलब पथ की लंबाई शून्य, मतलब वस्तु चला ही नहीं, वस्तु चला ही नहीं तो औसत जो वेग है वो शून्य ही होगा, औसत वेग शून्य ही होगा, शून्य ही होगा। आराम से पॉज करके चाहो तो लिख सकते हो, मैं जो बोल रहा हूं उसको लिखो। यदि औसत चाल शून्य है मतलब कुल पथ की लंबाई शून्य होगी, मतलब वस्तु चला ही नहीं, हिला हिला ही नहीं वस्तु, वस्तु जब चला ही नहीं तो कुल दूरी जीरो होगा तो कुल विस्थापन भी जीरो होगा। कैसा हो सकता है, कुल दूरी जीरो है और कुल विस्थापन कुछ है? अरे भाई यहां से मैं मान लो यहां चला आया, कुल विस्थापन हुआ तो कुल दूरी भी तो हो जाएगा। औसत चाल शून्य है मतलब कुल, लिखो इसको, यदि औसत चाल शून्य है मतलब कुल दूरी शून्य है, और कुल दूरी शून्य है तो कुल विस्थापन शून्य ही होगा, मतलब औसत वेग शून्य ही होगा। यदि औसत वेग शून्य है, औसत वेग शून्य होने के दो कारण हो सकते हैं, या तो वस्तु चला ही नहीं, मैं यहाँ था यहीं रह गया, अब मेरा औसत वेग शून्य मतलब कुल विस्थापन मेरा जीरो होगा, मैं यहाँ था और यहाँ रह गया, कहीं जा ही नहीं रहा, तो मेरा औसत वेग क्या होगा, जीरो होगा। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि मैं जाया गया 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 यहाँ पहुंचा, फिर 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 वापस आके यही आ गया, मतलब कुल विस्थापन मेरा क्या हो गया, जीरो, लेकिन कुल दूरी तो जीरो नहीं होगा। तो इस केस में औसत चाल जीरो हो सकता है या नहीं भी हो सकता। देखो इसका आंसर क्या होगा, स्क्रीन पॉज करके लिखो, औसत चाल शून्य हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, क्योंकि औसत वेग शून्य होने की दो स्थिति है, या तो वस्तु चला ही नहीं या वस्तु चल के पुनः अपने प्रारंभिक स्थिति पे आ गया। यदि वस्तु चल के पुनः अपने प्रारंभिक स्थिति पे आ गया तो उसका औसत वेग शून्य होगा, लेकिन औसत चाल शून्य नहीं होगा। समझ में आया? तुम्हें लग रहा हो सर हमने तो नौवीं क्लास में ही पढ़ा था औसत वेग, औसत चाल, चाल और वेग, इतना तो नहीं पढ़ा था। बेटा अभी भी नहीं पढ़ाते कहीं भी ऐसा, लेकिन अगर आप PHYCICS को अच्छे समझना चाहते हो तो थोड़ा समय लगा के पेशेंस रख के सीखो, इसको समझो, इसको स्किप करोगे आगे दिक्कत आएगी, ठीक है ना। तो ये तो हम पढ़ चुके थे। ये देखो औसत चाल पर प्रश्न। अब अपन औसत चाल पे प्रश्न सॉल्व करेंगे। यदि एक वस्तु किसी स्थिति t1 समय पर x1 है, यदि किसी वस्तु की स्थिति t1 समय पर x1 है, मतलब किसी वस्तु की स्थिति है वो, मान लीजिए वस्तु यहां पे है x1 पे, यहां पे है, ये x1 इसकी स्थिति है, कब है वो? T1 समय पर, मतलब एट T1, T1 समय पर किसी क्षण पर, तथा T2 समय पर x2 पे है। मान लो यहां पे वस्तु है, ये x2 पे है, कहां पे है? एट T2, किसी समय T2 पे है, एक निश्चित दिशा में गति कर रहा है, मतलब वो एक निश्चित दिशा में सीधा ही जा रहा है, वो दिशा परिवर्तन इसका नहीं हो रहा है, एक निश्चित दिशा में जा रहा है। मतलब पक्की बात है कि औसत वेग और औसत चाल बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? जब कोई वस्तु निश्चित दिशा में चल रही हो, उसका दिशा परिवर्तन ना हो, तो उसका दूरी और विस्थापन बराबर होता है। तो ये रहेगा आपका औसत वेग और औसत चाल। औसत चाल बराबर क्या होता है? कुल पथ की लंबाई या कुल पथ की लंबाई क्या होगा? तो यहाँ की वस्तु, वस्तु की स्थिति x2, किसी मूल बिंदु से वस्तु की स्थिति x2 है और यहाँ पे वस्तु की स्थिति x1 है, तो स्थिति में परिवर्तन ही विस्थापन होगा और विस्थापन ही कुल दूरी होगा। क्यों? क्योंकि एक ही दिशा में चल रहा है। तो कितना हो जाएगा ये x2 सदिश माइनस x1 सदिश, ये होगा स्थिति में होता है विस्थापन। लिया गया कुल समय, लिया गया कुल समय 90% बच्चे यहाँ पे लिख देते हैं T2 minus T one, जबकि ये होगा T2 minus T one, T two plus T one नहीं होगा, T two minus T one होगा, क्योंकि मान लो एट टी टू मान लो फोर पी एम है और at T one two P M है, तो इसको कितना समय लगा? तो देख के पता चल रहा है ना दो घंटे लगा है। अरे दो बजे यहाँ था, चार बजे यहाँ है, तो कितना समय लगा? दो घंटा लगा। तो यहाँ पे T two plus T one आप चार घंटे प्लस दो घंटे छह घंटे थोड़ी ना लिखोगे। मान लो दस बजे यहाँ था और शाम को छह बजे यहाँ है, शाम को छह बजे यहाँ है और दस बजे यहाँ था, मतलब क्या सोलह घंटा लग गया? नहीं, आठ घंटा लगा भाई। सुबह दस बजे से शाम को छह बजे तक आठ घंटा होता है। तो आप क्या करेंगे?
आप क्या करेंगे, ढंग से T2 में से T1 को घटाएंगे। समझ में आया कि नहीं है? मान लो ऑब्जेक्ट सुबह 11 बजे यहाँ है और 9 बजे यहाँ था, तो कितना समय लगेगा? 9 बजे वहां था, 11 बजे यहाँ है, तो मतलब दो घंटा लगा। 11 माइनस दो, दो घंटा होगा। इसको 11 और 9, 11 और 9 20 घंटा थोड़ी ना लिखोगे। तो T2 समय पर यहाँ है और T1 समय पर यहाँ है, तो क्या हो गया? कुल समय कितना तय, कुल तय अंतराल, समय अंतराल कितना हो गया? T2 minus T one. और स्थिति में परिवर्तन ही होता है विस्थापन, वो क्या होगा? X two minus X one. तो आपका औसत चाल और औसत वेग हो जाएगा x two minus x one बटा T two minus T one. क्या पे औसत चाल और औसत वेग बराबर होगा? हाँ, क्योंकि वस्तु एक निश्चित दिशा में गति कर रही है, वस्तु एक निश्चित दिशा में गति कर रहा है। क्लियर है ये बात? आगे देखिए, वस्तु v1 चाल से t1 समय तक गति करता है। अच्छा, इसमें एक चीज और, इसको पहले अच्छे से लिख लो, स्क्रीन पॉज करके अच्छे से लिख लो, ठीक है ना। अब उसके बाद देखो, इसको समझ गए आप। अब एक काम करते हैं अपन, ये समझते हैं, ये समझ लिया आप, इसको लिख लिया अपने ढंग से। अब नेक्स्ट देखिएगा, यदि यदि एक वस्तु x1 दूरी t1 समय में तथा x2 दूरी t2 समय में तय करता है, यदि एक वस्तु x1 दूरी t1 समय में तय करता है तथा x2 दूरी t2 समय में तय करता है, तो उसका औसत चाल क्या होगा? तो इसका औसत चाल क्या होगा? यदि एक वस्तु x1 दूरी, अब समझना पिछले वाला सवाल से कैसे अलग है। पिछला वाला सवाल है, यदि एक वस्तु की स्थिति t1 समय पे x1 है, किसी क्षण पर t1 समय पर x1 है, किसी क्षण t1 समय पे वस्तु की स्थिति x1 था, और यहां पे कह रहा है कि t1 समय में, t1 समय पर मतलब अभी t1 समय पर, और t1 समय में मतलब एक अंतराल है, t1 समय में चार घंटे में मतलब चार घंटे में, t1 समय में मतलब एक अंतराल है, और t1 समय पर मतलब वो एक क्षण है। तो ये कह रहा है कि t1 समय में मतलब वो यहां से यहां तक टोटल t1 समय में कितना दूरी तय किया है, x1 दूरी तय किया है, और फिर t2 समय में यहां से यहां तक कुल समय लगा है t2, और उसने दूरी कितना तय किया है, x2 दूरी तय किया है। तो इसका औसत चाल क्या हो जाएगा? औसत चाल बराबर बोलो क्या होता है? औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा कुल समय, कुल दूरी बटा कुल समय। कुल दूरी कितनी तय करी, यहां से यहां तक कितनी दूरी तय करी x1, यहां से यहां तक कुल दूरी कितनी तय करी x2, तो कुल दूरी कितना हो जाएगा x2 plus x1। लिया गया कुल समय कितना हो जाएगा, तो यहां से यहां तक समय लगा है आपका t1 और यहां से यहां तक समय लगा है t2, तो कुल समय हो जाएगा t1 plus T2। T1 समय में मतलब चार घंटे में यहां से यहां तक चला और फिर दो घंटे में यहां से यहां तक चला, तो चार घंटे प्लस दो घंटे छह घंटे चलाना कुल। तो अंतराल दिया हो, में दिया हो, दो घंटे में तीन घंटे में, तो उसको ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा औसत चाल का जो सूत्र बना है वो बिल्कुल अलग है पिछले वाले एग्जाम्पल से। देखिए औसत चाल क्या है यहाँ पे, कुल दूरी बटा कुल समय, x two plus x one बटा T one plus T two. तो ये बेसिक फॉर्मूला औसत चाल का, कुल दूरी, सारे दूरी को तय कर लो। अच्छा ऐसा होता एक्स थ्री समय चलता और टी थ्री समय लेता, तो कुल दूरी क्या होता है x one plus x two plus x three, समय क्या होता है T one plus T two plus T three. तो जो बेसिक फंडामेंटल फॉर्मूला है ना औसत चाल का, वो यही है, कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। यहां पे थोड़ा लैंग्वेज अलग था, टी वन समय पर यहां है, टी टू समय पे यहां है, तो कुल लिया गया समय T two minus T one होगा। लेकिन यहां पे था टी वन समय में यहां से यहां तक आया, टी टू समय में यहां से यहां तक आया, तो यहां हो जाएगा T one plus T two. कुल दूरी X one plus X two, कुल समय T one plus T two. आगे देखिए, यदि वस्तु we one चाल से टी वन समय तक गति करता है, वस्तु की चाल we one है, we one चाल से तय कर रहा है, मतलब चाल दे दिया है, और टी वन समय तक गति करता है we one चाल से, और फिर we to चाल से टी टू समय तक गति करता है, फिर वस्तु की चाल हो जाती है we to और समय लेता है वो टी टू। We to चाल से टी टू समय तक गति करता है, तो उसका औसत चाल बताए क्या होगा। एक बात बताओ, अभी अभी मैंने समझा था औसत चाल बेसिक होता क्या है। औसत चाल होता है कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। औसत चाल क्या होता है? कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। अब यहां पे बताइए कुल दूरी, अब कुल दूरी कैसे निकालेंगे भाई? कुल दूरी की तो बात ही नहीं करी, और यहां पे बताया तो चाल we one है, चाल बताया तो सही, तो we one चाल बताया सिर्फ टी वन समय तक। लगातार वस्तु की चाल जो है ना, लगातार वस्तु की चाल सिर्फ we one है, नियत चाल से वस्तु चल रहा है, तो इसका औसत चाल we one ही होगा। लेकिन we one कहां तक होगा? टी वन समय तक होगा। मतलब एक गति का जो आधा समय है या कुछ समय है टी वन समय, जिसमें वस्तु की चाल we one थी, और फिर वस्तु की चाल we to है, मतलब ये औसत चाल दिया हुआ है, यहां से यहां तक का औसत चाल we to है, तो पूरे यात्रा का औसत चाल हमें बताना है। क्या करना है मुझे? पूरे यात्रा का औसत चाल बताना है। तो औसत चाल हमेशा होता है कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय, कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। बेसिक हमें इसी का बात पे काम करना है, कुल दूरी बटा लिया गया कुल समय। अब कुल दूरी तो हमें पता ही नहीं, तो मान लो बेटा कि पहले जो यात्रा था उसमें दूरी कुछ एक्स वन चला, और फिर जो दूसरा यात्रा था we to चाल से उसमें दूरी कुछ एक्स टू चला, तो दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुना समय, क्योंकि चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, तो दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुना समय। तो कुल दूरी हो जाएगा आपका x one plus x two.
बटा लिया गया कुल समय t1 plus T two. लेकिन हमें t1 plus T two तो डायरेक्ट पता था, लेकिन कुल दूरी पता नहीं था, तो कुल दूरी यहां से निकालेंगे, दूरी बराबर चाल गुना समय। तो यहां पे लिखेंगे अपन v one T one plus V two T two divided by T one plus T two. ये हो जाएगा आपका औसत चाल। देखिए औसत चाल कुल दूरी आपने लिख लिया v one T one plus X two को लिख लिया V two T two divided by लिया गया समय T one plus T two. ये आपका आ गया औसत चाल। ये क्या आ गया भाई आपका औसत चाल। अब यहां पे एक कंडीशन होता है इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट कंडीशन ये होता है कि यदि समय अंतराल समान हो, यदि पहले यात्रा जो v1 चाल से किया गया है और दूसरा यात्रा जो v2 चाल से किया गया है उसका समय अंतराल सेम है, यदि समय अंतराल अंतराल t1 बराबर t2 बराबर t एक समान है, क्या बेटा एक समान है, यदि t1 बराबर t2 बराबर t एक समान है, तो यहां पे जो औसत चाल होगा वो क्या बनेगा, वो औसत चाल बराबर हो जाएगा। बताइए समय अंतराल एक समान है, मतलब t1 को भी t रख देंगे और t2 को भी t रख देंगे, तो यहां से आएगा v1 और यहां पे हो जाएगा v2, t बाहर निकल जाएगा और t1 plus T two two T हो जाएगा। देखिए बेटा v1 plus v two, t बाहर निकल जाएगा, t बाहर निकल जाएगा और बटा में होगा टू टी, क्योंकि t plus T two T, यहाँ से t से t cancel होगा, तो औसत चाल हो जाएगा सिर्फ v1 बट्टा v1 plus v two by two. ये एक बड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म आ गया। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये रटा हुआ होना चाहिए। क्या रटा हुआ होना चाहिए? औसत चाल का सूत्र डायरेक्ट होता है v1 plus V two by two. क्या डायरेक्ट होता है औसत चाल का सूत्र v1 plus V two by two? नहीं, ये कंडीशन पे होता है, और वो कंडीशन ये है कि यदि समय अंतराल एक समान हो, क्या हो, यदि समय अंतराल एक समान हो, t1 बराबर t2 बराबर t हो, यदि समय अंतराल एक समान दिया गया हो तो औसत चाल जो होता है वो एक एवरेज होता है, मीन वैल्यू होता है, v1 plus V two by two direct हो जाएगा। तो आपको फिर से ये काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों आप कुल दूरी निकालोगे, सीधा दोनों चाल का जोड़ करके दो से भाग दे दो, दोनों चाल का जोड़ करके दो से भाग दे दो, ये होगा औसत चाल। तो ये आपको रटा होना चाहिए, औसत चाल बराबर होता है पहले यात्रा का चाल प्लस दूसरे यात्रा का चाल बटा दो, लेकिन दोनों यात्रा एक समय समय अंतराल के लिए हुआ होना चाहिए। अब इस पे एक और सवाल अपन करते हैं। देखो अरे यार चल रहने इधर देखो, पहले तो तुम ये लिख लो यार, नहीं तो तुम्हें लगेगा कि मास्टर लिखने का टाइम ही नहीं दे रहा। इसको लिख लो भाई, इसको लिख लिया था, इसको लिख लो, पॉज करके लिखना है, ऐसे नहीं इंतजार नहीं करना, लिख लो। अब आगे देखो, इधर देखो, यदि मान लो कि एक वस्तु v1 चाल से t समय तक चलता है, कितने चाल से? V1 चाल से। कितने समय तक? टी समय तक। फिर V2 चाल से टी समय तक चलता है, फिर V3 चाल से टी समय तक चलता है। कुल यात्रा को तीन हिस्से में बांटा है। पहले यात्रा का समय टी है तथा चाल वी है, दूसरे v1 है, दूसरे यात्रा का भी समय टी है लेकिन चाल v2 है, तीसरे यात्रा का समय टी है लेकिन चाल v3 है। तो इसका औसत चाल क्या होगा? इसका औसत चाल होगा कुल, मतलब कुल दूरी बटा कुल समय, लेकिन समय अंतराल समान होने की वजह से एवरेज ले लेंगे v1 plus v2 plus v3 by क्या हो जाएगा 3, ये आपका आंसर आ जाएगा। अगर चार होता तो, तो v1 plus v2 plus v3 plus v4 by चार लेते थे। तो एक समय समय अंतराल के लिए एवरेज ले लेते हैं औसत चाल के लिए, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है बेटा, चलो अब आओ पीछे आओ पीछे आओ, यहाँ आओ यहाँ आओ। देखो यदि एक वस्तु t1 समय में x1 दूरी तय करता है तथा t2 समय में x2 दूरी तय करता है, ये तो बात हो गई थी अपनी। ये देखो यदि v1 चाल से x1 दूरी तय करता है, यदि कोई वस्तु v1 चाल से x1 दूरी तय करता है, मतलब वो x1 कुछ दूरी तक उसकी चाल v1 है, समय नहीं बताया हमें, x1 दूरी तक उसकी चाल v1 है, फिर x2 दूरी कुछ अलग दूरी x2 है, x2 दूरी तक उसकी चाल कुछ v2 है, मतलब यात्रा को दो बराबर हिस्से में बांटा है, मतलब दो हिस्से में बांटा है। पहले यात्रा का हिस्सा है, दूरी है x1, x1 दूरी को v1 चाल से चला है, फिर वो x2 दूरी को v2 चाल से चला है। तो यहां से औसत चाल हो जाएगा कुल दूरी बटा कुल समय, x1 plus x two divided by t one plus t two. तो आप यहां से देख पा रहे होंगे कि आपको कुल दूरी तो पता है x1 plus x two, लेकिन कुल समय आपको पता नहीं है। तो आप क्या करेंगे, कुल दूरी x1 plus x two को एज it is रहने देंगे, बटा कुल समय जो है टी वन और टी टू दोनों यात्रा का आपको समय नहीं पता है, लेकिन पहले यात्रा का तय किया गया दूरी और चाल पता है, कितने चाल से वो दूरी तय किया है, तो समय बराबर हो जाता है दूरी बटा चाल। तो दूरी बताइए कितना है x1, और चाल बताइए कितना है we one, plus दूसरे यात्रा का दूरी कितनी है x2, तो दूसरे यात्रा में समय कितना लगा होगा x2 बटा we to, ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका औसत चाल। हाँ ये हो जाएगा आपका औसत चाल x one plus x two divided by x one by v one plus x two by v two. लेकिन यदि चाल तो डिफरेंट है, अगर चाल समान हो जाएगा तो औसत का कोई मतलब ही नहीं है। अगर नियत चाल से कोई वस्तु चल रहा है तो औसत चाल और ताक्षणिक चाल बराबर होगा। तो अगर v1 और v2 चाल बराबर हो जाए तो इसका कैलकुलेशन का कोई मतलब नहीं। लेकिन यदि x1 बराबर x2 बराबर x है, मतलब दूरी अंतराल एक समान है, यदि दूरी अंतराल एक समान है, एक समान दूरी अंतराल है, तो x1 बराबर x2 को क्या रख सकते हैं अपन x। तो यहां से देखें औसत चाल निकल के क्या आ जाएगा, औसत चाल निकल के क्या आएगा, टू एक्स, क्योंकि एक्स वन को भी एक्स रखेंगे, एक्स टू को भी एक्स रखेंगे, तो टू एक्स डिवाइडेड बाई, यहाँ से एक्स बाई we one और एक्स बाई we one बचेगा तो एक्स कॉमन आ जाएगा, तो ये बचेगा आपका one upon V one plus one upon V two. ठीक है बेटा, एक्स एक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो औसत चाल क्या बचेगा, ध्यान से देखिएगा, ये होगा V one plus V two, इसका एलसीएम लेंगे तो V one into V two, ये होगा we one plus we to, तो two V one into V two divided by V one plus V two. अच्छा एक बात बताओ, क्या तुमने दसवीं क्लास में सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन जैसी चीजें पढ़ी है? हाँ पढ़ी है। अगर दो प्रतिरोध आर वन और are to श्रेणी क्रम में हो तो तुल्य प्रतिरोध क्या होता है, R one plus R two by two. तो उसी तरीके से अगर एक समय समय अंतराल के लिए दिया हो, एक समय समय अंतराल के लिए दिया हो तो औसत चाल सिंपल हो जाता है, सिंपल हो जाता है V one plus V two plus V three by three. लेकिन यदि एक समय दूरी अंतराल के लिए चाल हो, या we one चाल एक्स दूरी तक चल रहा है, फिर we to चाल से एक्स दूरी तक चल रहा है, तो उसका औसत चाल हो जाएगा two V one V two divided by V one plus V two. तो इस पे सवाल बहुत ज्यादा पूछते हैं, तो ये आपको याद रहना चाहिए। एक समान समय अंतराल के लिए औसत चाल हो जाता है V one plus V two by two, और एक समान दूरी अंतराल के लिए औसत चाल हो जाता है two V one V two divided by V one plus V two. Clear है बेटा बात यहाँ पे? आगे देखिए, अब इसमें ये तो दो एक समान दूरी अंतराल था, यदि we one चाल से एक्स दूरी तय करता है, फिर we to चाल से एक्स दूरी तय करता है, फिर we three चाल से एक्स दूरी तय करता है, अब इस केस में औसत चाल क्या हो जाएगा? क्या इस केस में मैं औसत चाल, औसत चाल लिख सकता हूं, लिख सकता हूं थ्री, क्योंकि यहां देखो V one plus V two plus V three था तीन के लिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two V one, three V one V two V three divided by V one plus V two plus V three. Same pattern में यहाँ से लिख सकता हूँ क्या मैं, देखो two V one V two divided by V one plus V two, दो दूरी अंतराल के लिए था, दो दूरी अंतराल के लिए क्या था two V one V two divided by V one plus V two. तो तीन दूरी अंतराल के लिए क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? बिल्कुल भी नहीं लिख सकता हूं, ये तो सही है लेकिन ये गलत हो जाएगा। अब ये गलत कैसे हो जाएगा? तो बीमा विश्लेषण अगर आपने पढ़ा है तो उसके अनुरूप भी देख सकते हैं। बीमा विश्लेषण से कैसे देख सकते हैं? तो देखिए दो गुना बेग इंटू बेग, बेग गुना बेग का बीमा जो होता है metre per second into metre per second हो जाएगा मीटर स्क्वायर बटा सेकंड स्क्वायर, और बेग प्लस बेग तो बेग ही होगा, बेग इंटू बेग बेग का स्क्वायर होगा, बेग गुना बेग बेग का स्क्वायर, लेकिन बेग प्लस बेग क्या होगा बेग, तो बेग का स्क्वायर बटा बेग कैंसिल होगा तो बेग आ जाएगा, तो मतलब ये बीमे रूप से सही है, लेकिन तो बीमे रूप से गलत है। बेग इंटू बेग इंटू बेग मतलब बेग का क्यूब, अरे वी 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 रहेगा तो वी का क्यूब आएगा और ये आएगा थ्री we, मतलब तीन से कोई मतलब नहीं है, ये वेग आएगा, तो इसका बीमा बनेगा वेग के स्क्वायर के बराबर, मतलब ये वेग और, और इधर क्या है औसत चाल, और इधर क्या आ जाएगा औसत चाल का स्क्वायर, तो ये गलत है। सही क्या होगा, तो सही कैसे निकालेंगे वो देखो, सही यहाँ पे समझो, इसी का फॉर्मेट बनेगा, यहाँ पे आ जाएगा एक x three divided by x three by v three. तो यहाँ पे एलसीएम इस पैटर्न में जब लिखोगे आप डिराइव करके, तो ध्यान से देखना, एलसीएम जब लेके लिखोगे तो औसत चाल क्या आएगा, मैं समझा भी दूंगा, रटवा दूंगा, चिंता मत करो। वो कुछ आएगा three v one v two v three. आपने, आप बोलोगे सर फिर से आपने तीन को गुना कर लिया, हाँ तीन को गुना कर लिया और नीचे दो दो का पेयर लगा लूंगा। कैसे, v one v two plus v two v three plus v three v one. तो आप बेसिक फॉर्मूले से इससे चल के जाएंगे, x one plus x two plus x three करेंगे, जिसमें एक्स वन बराबर एक्स टू बराबर एक्स थ्री बराबर एक्स है, divided by t one plus t two plus t three, समय निकाल लेंगे, दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल, और सॉल्व करेंगे तो यही आंसर आएगा। और इसको आप रट जाएंगे। कैसे रटेंगे तो मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे यदि दो एक समान सम, समय अंतराल था तो औसत चाल क्या था, v one plus v two by two, तीन था तो v one plus v two plus v three by three, चार था तो v one plus v two plus v three by plus v four by four होगा। सिंपल है, एक समय समय अंतराल के लिए। और एक समय दूरी अंतराल हो तो दो एक समान दूरी अंतराल हो तो क्या है, two v one v two divided by v one plus v two, और तीन हो तो थ्री, थ्री बिल्कुल three v one v two v three, three v one v two v three, तीनों आएगा और तीन मल्टीप्लाई में और नीचे पेयर में लिख लो v one v two v three v two into v three into v one. इससे ज़्यादा चार समय, चार एक समान दूरी अंतराल पे तो बनेगा नहीं। तुम्हें इतना ही याद रखना है, इसी से काम चल जाएगा। टू वी वन वी टू बटा we one plus we to और v one plus v two by two, v one plus v two by two कब लगाएंगे, एक समान दूरी अंतराल के लिए। V one plus v two by two कब लगाएंगे, एक समान दूरी अंतराल के लिए, सॉरी एक समान समय अंतराल के लिए। V one plus v two by two एक समान समय अंतराल के लिए, और टू वी वन वी टू बटा v one plus v two कब लग, कब लगाएंगे, एक समान दूरी अंतराल के लिए। समझ आया ये बात?